हम चाहे कितने बड़े क्यों न हो जाए हम नियती से बड़े नहीं हो सकते भूचपुरिया पावस्टार पवन सिंग के पिता की आखरी इच्छा क्यों नहीं पूरी कर पाए पवन सिंग और जिसका मलाल आज भी पवन सिंग को कसूरता है तो चलिए बताते हैं कि क्या है पूरी खबर पवन सिंग भूचपुरी में एक बहुत बड़ा नाम है पवन सिंग के साथ कौन फिल्में नहीं करना चाहता आज पवन सिंग जिसके सर पर हाथ रख दे वो भूचपुरी इंडस्ट्री में सुपर हिट है लेकिन क्या आपको प के बारे में उनकी पब्लिक उनकी फैंस सब कुछ जानना चाहते हैं तो बता दे कि पवन सिंग के पिता बहुत चाहते थे कि पवन सिंग शादी करें अपना घर बसाए और उनके परिवार को वह देखना चाहते थे और आगे उनको खुस देखना चाहते थे पवन सिंग उन इसके लिए रेडी नहीं हु रहे थे। इसका कारण ये था कि पवन सिंग की पतने नीलम को कहा जा रहा था कि पवन सिंग बिपाइय थे। और ऐसे मिंचा कि ये इच्छा वा चाह रहे थे यह कि कुश बाद वह पूरी करें लेकिन होनी को कुछ और मंजूर था भले ही पवन सिंग ने पिता को वादा तो कर दिया था लेकिन वो सही समय का इंतिजार कर रहे थे कि जब कि मेंटली पिर्पेयर हो जाएंगे वो शादी कर लेंगे। ऐसे में पिता का देहान्त हो गया। पिता के देहान्त के बाद पवन शिंग को इसका बहुत ही अफसोस हुआ, कि उन्होंने अपने पिता की आखरी इच्छा पूरी नहीं की साथ ही उसके बाद उनकी मा ने उनके पिता की आखरी इच्छा उन्हें बताई कि वो उनके परिवार को देखना चाहते थे पवन सिंग को खुज देखना चाहते थे वही उनके पिता की आखरी इच्छा थी और ऐसे में तब पवन सिंग को लगा, कि उन्हें अपने पिता की आखरी इच्छा पूरी करने चाहिए, साथी साथ उनकी मा की भी यही इच्छा थी कि पवन जल से जल शादी करके अपना घर बसा ले और ऐसे में ही उन्होंने अपने पिता की आखरी इच्छा पूरी करने के लिए पिता के मौत के कुछ महिनों बाद ही उन्होंने मा के कहने पर मादवारा बताए गए लड़की से ही उन्होंने शादी कर ली लेकिन आज भी पवन सिंग उन सब चीजों को जब याद करते हैं तो वो इमोशनल हो जाते हैं कि अगर पिता होते यह सब देखते कि उनकी ग्रिहस्ती जोती सिंग के साथ बस चुकी है तो इसे देखकर वो खुश होते होट और मसालेदा गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए